तो यह सभीने सुना होगा इस क्वेश्चन को लेट वन नाइट अली वस चुछावायी सवाल अली के बदले पिंकु देता है अलग लग नाम देता है तो लेट बन नाइट अली वा स्टेडिंग फॉर इस आरेमसी एंट्रेंस एक्जाम वन दा लाइट से बनाता हूं और दूसरी जो कैंडल हो थोड़ी सी पतली कैंडल है लेंट्थ है यह आप हाइट भी कह सकते हैं वह बराबर है यह दो कैंडल से ठीक इनको जला देता हूं इस तरीके से पूरी कोशिश करूंगा ताकि आपको रियल लगी ठीक इसार टू कैंडल्स ओके इनकी जो इनकी जो लेंट बराबर है अचा क्या दिया दा थिक कैंडल इस नहीं देगी ठीक है six hours ओके और दूसरे कैंडल के बारे में क्या दिया है और थिन फॉर टू आर्स लेस और जो यह पतली वाली कैंडल है वह इस थिक वाली कैंडल से दो घंटा कम जलेगी तो कितने फूर आर्स ओके अच्छा वेन आल वेंट तो स्लीप द थिक कैंडल ठीक है अच्छा अब यह कैंडल मजी नहीं पता कितने टाइम के लिए जली सपोज मैंने जला दी इस दोनों कैंडल सपोज मेरा एग्जाम है ठीक है सपोज तुमोरो इस माई एग्जाम ओके एन आफ लिट बोट द जल네 कैंडल ठीक है अब मैं क्या कर रहा हूं मैंने सपोज I've studied for suppose I have studied for I have studied फॉर xrás सपोज मैंने एक सार्पाई करी ठीक है और एक सार्पाई करने के बाद तो मेरी पढ़ाय होगी अब मैंने मुबदय teenager तो जब जब I went to sleep the thick candle was twice as long as the thin candle तो जब मैंने बुझाई जाइड सी बात है दोनो candles जली होंगी और दोनो candles थोड़ा सा कम होंगी तो उसवक जो thick candle थी, let me draw one more diagram for you, ठीक है, उसवक जो thick candle थी, suppose this is the thick candle, okay, जो जो thick candle थी, इसकी जो length थी, it was twice the thin candle, तो thin candle थोड़ी सी थोड़ी सी ऐसी बची, ठीक है, ओके, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है, यह after x hours वाला scenario है, ओके, समझ में आ रहा है, अगर इसकी height, अगर इसकी length L है, suppose, तो इसकी length कितनी जाएगी, its length will going to be twice of L, this is the condition after x hours given to you, ठीक है, ओके, तो इस condition को हम बाद में लेंगे, लेकिन first of all, you should know this, ठीक है, so I am erasing this, this part, first of all, I am taking here, ओके, सबसे पहले मैं यहां पर यह देखना, so this much is clear, I think, so, few students are saying 2 hours, few are saying 3 hours, let's see, okay, so this is the question, ठीक है, तो आप question देखने की जरुवत नहीं है मुझे, तो दो candles है, of same length, लेकिन एक थोड़ी सी मोटी है, और एक थोड़ी सी पतली है, एक पूरे 6 घंटा चलती है, और एक 4 घंटा जलती है, ठीक है, और दोनों को मैंने x hours जलाया, और x hours जलाने के बाद, जब मैंने मुबत्यां बुझाई, तो जो मोटी वाली candle थी, this one is thick, this one is thin, this one is thick, this one is thin, और एक राफ्टर x hours, ओके, आफ्टर x hours, जो थिक कैंडल है, उसकी लेंथ कितनी है, it is nothing but the twice of, ठीक है, तो the length of thick candle is nothing but the twice of thin candle, this is what is given to you, ठीक है, इसकी जो length है, मैं आपर लिख लेता हूँ, इसकी जो length है, length of thick is equal to 2 into length of thin candle, ठीक है, तो बच्चे 2 hours बोल रहे हैं, कुछ 3 hours बोल रहे हैं, ओके, and they are busy in talking, खुद पर ही बात कर रहे हैं, duplicate, I don't know what they are writing, Tanish Kumar is involved in this, Jethra Desai is involved in this, ठीक है, this is not good, चलो, ओके, अब इसको अम किस तरीके से करेंगे, C now, अब इसको इसको अच्छे समझना, ठीक है, अब आपको पता है, see, what I have to do, I have to apply unitary method here, ठीक है, मझे क्या लगाना है, मझे लगाना है unitary method, ओके, suppose इस candle की height कितनी है, H, तो इस candle की height भी कितनी होगी, H, या length भी कह सकता है, length, H, ठीक है, तो हो क्या रहा है, हो यह रहा है, कि अगर मैं बात करूँ, ठीक कैंडल की, ठीक, if I will talk about thick candle, ठीक है, तो thick candle के case में, I am just applying the unitary method, आप इसको अच्छी से देखीगा, ठीक कैंडल के case में, जो ठीक कैंडल है, वो 6 hours में, कितनी खतम, कितनी जल जाएगी, H, height उसकी खतम हो जाएगी, see, मैं यहाँ पर क्या देख रहा हूँ, unitary method किसमें लगा रहा हूँ, कितनी, कितना जो candle हो consume होगा, पूरा candle consume हो जाएगा, H, height उसकी 0 हो जाएगी, तो 6 hours में, पूरी H, height consume हो जाएगी, this is nothing but the consumed height, मैं लेख लेता हूँ, consumed height, and this is time, 6 hours में, लेकिन जलतों सिर्फ X, hours दे रही है candle, और definitely X, hour तो 6 hours से कमी होगा, क्योंकि candle बच रही है न, पूरी consume नहीं होगी, तो definitely अगर 6 hours में, H consume होगी candle, तो X hours में कम consume होगी, less, और less का formula होता है, less by more into individual value, तो less is X, X by 6 into individual value, individual value कितनी है, H, तो यहां से आजागा, X, H by 6 candle will going to consume, so remaining कितनी बचेगी, मैं consume की बात कर रहा हूँ, मतलब उतनी ही candle खतम जाएगी, so the remaining after X, hours, after X, hours, the remaining thick candle will be, मैं आपर लिख लेता हूँ, आपके लिए, after X, hours, ठीक है, the remaining thick candle, thick candle कितनी बचेगी, उसकी total lengthy H, minus, कितना, कितना चले गया, X, H by 6, इतनी consume हो गई, समझ रो, so total length में से में, total length में से में, इतना, जितनी candle consume हो ही है, उसको minus कर दूँगा, this is nothing but the candle which is consumed, okay, इतनी height कम हो चुकी है, तो कितनी height बची, the remaining height, this is the remaining height, or the remaining length, I should write the length, the remaining length of thick candle is this much, इसको if you will solve, you will get, 6H, okay, minus XH upon 6, and you can take H common, so what will going to come, 6 minus X upon 6, so this is nothing but the length of the remaining length, after XRs हा, मुझे X ही निकालना है कि मैंने कितने घंटे पड़ा है, X घंटे पड़ने के बाद, जो candle बची थिक वाली, वो कितनी बची, H 6 minus X upon 6, similarly, similarly, I will apply the unitary method with thin candle, thin candle, क्या दिया है thin candle, कि thin candle 4Rs में कितनी जल जाएगी, H height जल जाएगी, मतलब H length जल जाएगी, length से में, लेकिन मैं तो सिर्फ XRs के लिए जला रहा हूं, तो XRs के लिए less length होगी, तो less का formula क्या हो जाएगा, less by more into individual value, again, less by more मतलब X by 4 into H, okay, so this will nothing but the candle, ये जो XH by 4 आएगी, ये तो क्या होई है, consume होई है जो candle, अब remaining thin candle कितनी बचेगी, remaining length of thin candle, thin, पतली वाली, तो पतली वाली के जो height थी, वो भी H3 minus XH by 4, so this will going to, this will going to be 4H minus XH by 4, if again you will take H common, it will going to come 4 minus X by 4, ठीक है, तो इन दोनों को मैं highlight कर रहा हूं, ठीक है, ये जो length है, this one, this is the, this is the length, ये after XRs वाली condition है, जलने के बाद, जलने के बाद, this is the length of thick candle, ठीक है, ठीक है, ठीक है, और this is the length of thin candle, after XRs, इतना जलने के बाद, और condition क्या दिये, जलने के बाद, after XRs, तो जो thick candle की जो length है, that is twice the length of, ठीक है, तो वो condition रख रहा हूं, and then I will put values, so what is given to you after XRs, again I am writing it, after XRs, length of thick candle is nothing but twice 2 into length of, length of thin candle, length of thin candle, so length of thick candle कितना है, it is H in bracket 6 minus X upon 6 is equal to twice into, what is the length of thin candle, H in bracket 4 minus X upon 4, that is it, what you have to do, you have to solve it, okay, very good, बच्च, they are saying that at least read it for three hours I have not written the full question take a question I hope you check otherwise what you do please send please send the question in telegram so I have directly solved it I have not written the question but this is called now let me solve this very easy to to the four to three is a h and h will get cancelled okay or three much like us this is going to six minus X is equal to three in bracket four minus X so six minus X is equal to twelve minus three X okay so this will be three X three X minus X is equal to twelve minus six so this will be two X is equal to six X is equal to three hours take it X is equal to three hours not up after three hours take it Ali kitne kitna ghanda para is kamala Ali studied for three hours okay therefore Ali studied for three hours okay so it's not two it's three so the answer is three it's not two hours okay